नमस्कार। कमाई लाखों में पर बचत जीरो, ऐसा क्यों? इन पांच वजह से आपके पर्स में पैसा नहीं टिकता है। ये ऐसे पांच महत्वपूर्ण रीजन हैं जिसके कारण आप कमाते तो लाखों हैं पर आपकी बचत जीरो हो जाती है। इन पांच कारण को अपने अंदर ढूंढिए, कहीं ये पांच कारण आपके अंदर तो नहीं है। इन्हीं कारण से आपकी बचत जीरो तो नहीं हो रही है। वो कौन से कारण है आज मैं आपको बताऊं। नंबर वन, बिना प्लानिंग के खर्च। जब आपके इनकम एक फिक्स इनकम होती है, मंथली सैलरी फिक्स होती है, तो आप बिना प्लानिंग के खर्च क्यों करते हो? आप कहीं मॉल में जाते हो, बहुत से जने तो घर से लिस्ट बना के भी लेके आते हैं, लेकिन जब मॉल में जाते हैं ना तो वो लिस्ट वहां पे फेल हो जाती है। वहां पे तरह तरह के सामान डिस्प्ले होते रहते हैं और वो जो चीज वो घर से लिख के आते हैं वो तो लेते ही लेते हैं, साथ में दूसरी चीज भी ले लेते हैं, तो वहां से उनकी प्लानिंग डिस्टर्ब हो जाती है। वहां से उनका जो मंथली घर खर्च है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो आप कहीं जाएं तो अपने आप को कंट्रोल में रखें, घर से लिस्ट बना के लाएं। मॉल में जा रहे हो तो घर से एक लिस्ट बना के जाएं कि ये नेसेसरी चीज़ है और यही आपको खरीदनी है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं खरीदनी चाहिए। जब आप प्लानिंग से खर्च करेंगे ना तब आपके पैसे बचेंगे पर्स में। विदाउट प्लानिंग से अगर आप हर चीज खर्च करेंगे ना, हर पैसा खर्च करेंगे तो आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। इसीलिए प्लानिंग से खर्च करना बहुत जरूरी है। जब आपके मंथली इनकम आती है, मंथली सैलरी आती है, फिक्स सैलरी आती है, तो आप फिक्स खर्च क्यों नहीं करते हो? आप अपना मंथली बजट क्यों नहीं बनाते हो? तो अपना मंथली बजट बनाइए। सेकंड, बिना जानकारी के निवेश। बहुत से लोग क्या करते हैं, भेड़ चाल चलते हैं। अरे यार उस शर्मा जी ने वहाँ इन्वेस्ट किया, हम भी इन्वेस्ट करते थे। अरे यार उसने उस प्लानिंग वहाँ प्लॉट खरीदा है, वहाँ अच्छी कीमत बढ़ेगी तो हम भी इन्वेस्ट करते हैं। अरे यार वो शेयर कंपनी का अच्छा चल रहा है, उसमें उन्होंने भी इन्वेस्ट किया, हम भी कर लेते हैं। नो नेवर, ऐसा कभी ना करें। हमेशा अपनी जानकारी डेवलप करें निवेश के सिलसिले में। आपको कोई निवेश करना है तो सबसे पहले उसकी जानकारी लें, उसके बारे में अधिक से अधिक सोर्स जुटाएं, तभी आप निवेश करें। किसी के कहने पर निवेश न करें। अगर बिना जानकारी के आप निवेश करोगे ना तो वो निवेश आपका उल्टा पड़ सकता है, वो आपको नुकसान में दे सकता है। इसीलिए बिना जानकारी और किसी के कहने पर निवेश ना करें। अपने सेल्फ, अपने स्तर पर उसकी जानकारी जुटाएं और तभी आप निवेश करें। थर्ड, कर्ज लेने में हिचकिचाहट नहीं। बहुत से लोग क्या करते हैं, तुरंत कर्ज लेते हैं। आजकल पर्सनल लोन हर बैंक धड़ल्ले से दे रहा है और आप एक बार नोट करना, पर्सनल लोन है ना सबसे बेकार लोन गिना जाता है।
अगर आप उसको समय पर नहीं भरते हो ना, तो एक तो सबसे ज़्यादा उसका इंटरेस्ट रेट होती है और सबसे ज़्यादा उसकी पेनल्टी होती है अगर आप समय पर किस्त नहीं भरते हो। आज हर चीज़ के लिए पर्सनल लोन मिलता है, घर के सामान के लिए पर्सनल लोन मिल जाएगा, आपकी पर्सनल ज़रूरतों के लिए पर्सनल लोन मिल जाएगा, आपको छोटे मोटे खर्चों के लिए पर्सनल लोन मिल जाएगा। आज हर तरीके से हर बैंक आपको पर्सनल लोन दे रहा है। तो कभी भी ध्यान रखें, बिना ज़रूरत, बिना आपकी आवश्यकता के कभी भी पर्सनल लोन ना लें। आपको लगता है कि बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है और इसके बिना काम नहीं चल रहा है, तभी पर्सनल लोन लें, क्योंकि लोन चीज़ ऐसी है कि एक बार आप ले लोगे ना तब तो आपको अच्छा लगेगा, लेकिन जब आप उसकी हर बार ईएमआई भरोगे ना तब आपको पता चलेगा कि यार मैंने कितना गलत कार्य किया। तो लोन लेने से पहले दस बार सोचें कि क्या वो आपके लिए लाभदायक है या नहीं। फोर्थ, क्रेडिट कार्ड का बेतहाशा इस्तेमाल। बहुत से लोग क्रेडिट कार्ड को ऐसे ही बिना खर्च, बिना ऐसे ही खर्च करते रहते हैं पैसे वहाँ से। लेकिन जब आपको पता है कभी भी कुछ भी आपको सामान खरीदना हो, कुछ भी आपको लेना हो, गवर्नमेंट तो कहती है कि क्रेडिट कार्ड और कैशलेस आप यूज़ करें, लेकिन मैं कहता हूँ कि जब भी आपको कुछ खरीदना हो, कुछ भी करना हो ना, तो कैश से पेमेंट करें। कैश से पेमेंट करेंगे ना तब आपको लगेगा कि आपके पर्स से पैसे कितने जा रहे हैं। आप क्रेडिट कार्ड से तो कितना भी खर्च कर लेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कितना पैसा जा रहा है। और लास्ट में अंत में जब मन आपको ईएमआई भरनी होगी ना क्रेडिट कार्ड की, तब आपको पता चलेगा कि इस महीने में मैंने इतने पैसे खर्च कर दिए, ओहो हो, अब क्या करें। उस वक्त आपको पता चलेगा। और जब उस वक्त आप ईएमआई भरोगे ना तो आप मुश्किल में पड़ जाओगे। और जब वही चीज़ आप कैश में खरीदोगे ना, कैश में करोगे ना, तब आपको पता चलेगा यार पर्स में पैसे है या नहीं है। आपके पर्स में पैसे नहीं होंगे तो आप नहीं खरीदोगे, तो आपको उस पैसे को वापस ईएमआई भरने की कोई टेंशन नहीं अगर आप कैश में कुछ खरीदोगे। और जब आप क्रेडिट कार्ड से इस्तेमाल करोगे ना, उस वक्त तो आपको पता चलेगा नहीं, आप बहुत सारी चीज़ें खरीद लोगे। जब अंत में आपको ईएमआई भरनी होगी ना, तब आपको मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। फिफ्थ, भुगतान में लापरवाही। बहुत से जने क्या करते हैं कि ईएमआई और लोन तो उठा लेते हैं, लेकिन जब उसकी किस्त आती है ना तो उसमें लापरवाही बरतते हैं। और जब वो किस्त डिफॉल्ट करते हैं ना, तो पता है आपको उसके ऊपर पेनाल्टी तो अलग से लगती है, प्लस अलग से इंटरेस्ट और लगता है, वो आपके लिए बहुत ही भारी पड़ जाता है और वो आपको बहुत ही नुकसान में ले जाता है और आपको पता ही नहीं चलता। आपने कोई भी लोन लिया है, आपने किसी भी क्रेडिट कार्ड से कोई भी खर्च किया है, तो आप उसका समय पर भुगतान करें, क्योंकि यह आपकी क्रेडिट हिस्ट्री दिखाता है और यह आपको अगर समय पर नहीं भरते हो तो आपका सिबिल स्कोर ख़राब कर सकता है और इन फ्यूचर में आपकी फाइनेंशियल रिपोर्ट ख़राब हो सकती है और आपको कहीं किसी भी बैंक से लोन नहीं मिलेगा अगर आप ऐसा करोगे।
तो कभी भी कहीं से भी लोन उठाए ना तो भुगतान समय पर करें। ये पांच ऐसे कारण हैं, अगर ये पांच कारण भी आपके अंदर भी है ना तो उसको निकाल दें, तो आपके अंदर आपके पर्स में पैसा जरूर टिकेगा और आप हमेशा सक्सेस में रहोगे। अदरवाइज आप कमाओगे तो लाखों में और अपने पर्स में पैसा बिल्कुल नहीं बचेगा। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।